हर हर महादेव, आपका sanjeev travel vlog में स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को पता होगा चार धाम यात्रा में केवल अब दो दिन बचे हैं। दो दिन भी कहाँ, आज एक तारीख आपकी हो चुकी है। कल को दो परसों से यात्रा आपकी स्टार्ट हो हो जाएगी, जो कि आपकी गंगोत्री यमुनोत्री की पहली यात्रा है। दोस्तों, इसमें सबसे बड़े ये होते हैं कि हम नए, इसमें नियम क्या हैं। सरकार ने नियम जारी कर दिए हैं और जो गाइडलाइंस है वो भी जारी कर दिए हैं सरकार ने। और क्या-क्या जारी करी हैं मैं आज आपको बताने वाला हूं, ताकि आप कंफ्यूज ना हो और आप परेशान ना हो। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे कि आपको हमारी वीडियो टाइम से मिलती रहे। दोस्तों, आपको पता है कि ई पास बहुत ज़रूरी है। इस बार सरकार ने कह दिया कि आपको ई पास लाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ई पास के बिना आपको यात्रा परमिट जो आपको अंदर उत्तराखंड में अंदर एंट्री कर दी जाती है वो आपको नहीं मिलेगी बिना ई पास के। ई पास होगा या रजिस्ट्रेशन होगा, इनका मतलब एक ही है। आपका रजिस्ट्रेशन है ई पास, अपने वेबसाइट पर जाएं, जो आपको केदारनाथ बद्रीनाथ वाली वेबसाइट है उस पर जाकर आप ऑनलाइन कर सकते हैं, कि, किस किसी से करवा सकते हैं, ये कंपलसरी है। फिर इसके बाद आता है आपका कोविड नाइन्टीन रिपोर्ट। इसमें बिल्कुल साफ मना कर दिया है कल कि जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने साफ कह दिया कि कोई भी 45 दिनों तक कोई कोई रिपोर्ट कोई ज़रूरी नहीं है। जिसके दो डोज लग चुकी हैं उसको भी कोई ज़रूरत नहीं है, और जिसको नहीं लगी है तो इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। कोरोना की या कोविड नाइन्टीन की कोई जांच अभी हमें ज़रूरत नहीं है 45 दिन तक। हम 45 दिन बाद सोचेंगे कि इसकी हमें ज़रूरत है या नहीं है। आप बेझिझक आप जा सकते हैं, चार धाम यात्रा केदारनाथ बद्रीनाथ की आप यात्रा कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहे तो आप कहीं भी घूम सकते हो, ये नहीं कि आपको चार धाम यात्रा में आपको घूमना है, आप जहाँ चाहो पूरा उत्तराखंड में आप घूम सकते हो, आपको कोई भी कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट नहीं मांगेगा, वो ध्यान दें। तीस नंबर पे आता है आपको मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है। आप अपने साथ मास्क ले जाएं, आप किसी भी प्लेस में जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, आपको मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया गया है, इसलिए आप मास्क ज़रूर लगाएं, बिना मास्क के कहीं नहीं निकलें। और अपनी जो दूरी है वो आपको मेंटेन रखें, सैनिटाइज़र अपने साथ रखें, वो आपके साथ आपके सहायता के सबसे बेस्ट है, और आपको नियम भी मानने पड़ेंगे। फिर इसके अंदर सरकार ने सबसे बड़ी गाइडलाइन जारी करी है कि आपको ऐसा होता है ना कि जितने यात्री जा सकते हैं, हम पहले ऐसा होता था कि हम जितने यात्री जा रहे हैं हम उतने दर्शन करते थे, दस हज़ार जाओ बीस हज़ार जाओ, लेकिन सरकार ने उस वो साफ मना कर दिया कि यात्रियों को प्रतिदिन की लिमिट हमने तय कर दी गई है कि इस धाम में चार धाम यात्रा में कौन कौन से धाम में कितने यात्री प्रतिदिन दर्शन कर पाएंगे, उसी हिसाब से हम आगे भेजेंगे। ऐसे नहीं कि बीस हज़ार चले जाएँ चालीस हज़ार चले जाएँ, ऐसा कुछ नहीं है, सोच समझ के जाएँ, जो मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला है गंगोत्री। गंगोत्री में सात हज़ार पर आदमी, सात हज़ार एक दिन में दर्शन कर पाएंगे गंगोत्री में। फिर आप फिर आता आपका यमुनोत्री। यमुनोत्री में आपके चार हज़ार आदमी आपके जो भक्त हैं वो दर्शन कर पाएंगे, चार हज़ार से ज़्यादा नहीं जा जा पाएंगे पूरे दिन में। फिर आता आपका केदारनाथ। केदारनाथ में बारह हज़ार की लिमिट है, बारह हज़ार से यात्री ऊपर नहीं जा सकते। फिर आता हमारा बद्रीनाथ। बद्री बद्रीनाथ में पंद्रह हज़ार भक्त जा सकते हैं एक दिन में यात्रा करने के लिए, इससे ज़्यादा यात्री नहीं जा सकते। और जो इसकी जो काउंटिंग होएगी, जो आपका ई पास है उससे काउंटिंग आपकी होती चली जाएगी कि जितने आपको भेजने हैं। अगर ये पूरे हो जाएंगे तो आपको रोक दिया जाएगा, वहीं आपको अगले दिन के लिए कह दिया जाएगा। ये सबसे बढ़िया नियम है, क्योंकि इससे जो कोविड नाइन्टीन की जो रिपोर्ट है वो भी आपके इससे मेंटेन रहेगी, आपकी भीड़ भी ज़्यादा नहीं रहेगी और कोरोना के जो आपके हैं वो आपके मेंटेन रखेंगे। और इससे ये फ़ायदा होगा कि आपकी यात्रा पूरे पूरे आराम से चार पाँच महीने चलती है वो आराम से चलेगी, इसमें कोई भी कोरोना की दिक्कत नहीं आएगी। इसलिए आपको यह नियम पैंतालीस दिन तक लागू कर दिए गए हैं। सरकार ने कहा कि जो हमने ये नियम है ये पैंतालीस दिन तक हमारे लागू रहेंगे, पैंतालीस दिन तक ये नियम कोई भी बदलाव नहीं होगा। अगर हमें इसमें कुछ जो हमने ये नियम बनाया, अगर इसमें हमें लगता है कि इसमें कुछ छूट करनी चाहिए, कुछ और नियम बढ़ाना चाहिए, वो हम पैंतालीस दिन बाद देखेंगे। ये मेन मेन मैंने आपको बता दिए हैं। जो छोटे मोटे जो नियम हैं वो तो आप इंगे तिंगे चलते रहते हैं, इसलिए आप इसमें जो सबसे बड़ी जो नियम है वो है कोविड नाइन्टीन के, आप समझ गए होंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लें। हर हर महादेव।